नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं ONLYIAS में। आज हम लोग अपने सुप्रीम कोर्ट जजमेंट के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अगले केस पे बात करेंगे, जिसका नाम है SR Bommai versus Union of India. देखिए, SR Bommai Karnataka के चीफ मिनिस्टर थे और वो जनता दल पार्टी से बिलोंग करते थे। 1989 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनकी गवर्नमेंट को डिसमिस कर दिया article 356 के तहत, president rule लगा दिया वहाँ पे कर्नाटका में। और किस ग्राउंड्स पे लगाया उन्होंने, ये ग्राउंड चूज़ किया कि जो इनकी गवर्नमेंट है, मतलब कि SR Bommai की, वो मेजॉरिटी नहीं प्रूव कर पा रही है। मतलब कि उनके पार्टी के जो एमएलए हैं, मेंबर्स हैं, वो उनकी पार्टी को छोड़ के जा रहे हैं और जिससे कि उनकी मेजॉरिटी नहीं प्रूव कर पा रहे हैं। तो इन शॉर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो SR Bommai गवर्नमेंट थी, कर्नाटका गवर्नमेंट थी, वो अपनी मेजॉरिटी लूज कर दी थी, तो इसीलिए उन्होंने वहाँ पे president rule लगा दिया। अब हालांकि जो SR Bommai थे उन्होंने बोला कि हम गवर्नर से कि हमको फ्लोर टेस्ट का मौका दीजिए सो that कि हम प्रूव कर पाएँ कि हमारी मेजॉरिटी अभी भी एग्जिस्ट करती है। बट गवर्नर ने डिनाई कर दिया और बोला कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, जिसके कारण उनको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा। और सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने जाके बोला कि मेरे साथ ये गलत हुआ है और आप इस चीज़ को बताइए कि जो इस तरह का पावर यूज़ हो रहा है article 356 के तहत जो सेंट्रल सेंटर पावर यूज़ कर रही है, क्या वो आर्बिट्री नहीं है? तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या आया इसमें, देखिए पाँच साल लग गए इस जजमेंट को आने में और फाइनली 1994 में इसका जजमेंट आया।
देखिए एग्ज़ाम नज़दीक है, आप जल्दी जल्दी इसमें प्रज्ञान, जो हमारा एक इनिशिएटिव है प्रज्ञान टू, इसमें आप अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए और इसमें कोई भी किसी भी तरीके की फ़ीस नहीं है। इसमें अपने को रजिस्टर कराइए सो that कि आप अपने आप को जान सकें कि आपकी तैयारी कितनी हुई है और इसमें आप ऑल इंडिया रैंक जान पाएंगे अपनी, और टॉपिक वाइज डिटेल एनालिसिस किया गया है और इसमें आपको एक प्रिंटेबल नोट्स भी मिलेंगे जिसको आप प्रिंट करा सकते हैं। और ये चार अप्रैल को दस बजे से स्टार्ट होगा, तो प्लीज़ इसको आप जाके ज्वाइन कीजिए और कोई भी इसके लिए शुल्क नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि प्रेसिडेंट के पास जो पावर है डिसमिस करने की गवर्नमेंट को, वो एब्सोल्यूट नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी ग्राउंड पे डिसमिस कर देंगे गवर्नमेंट को, वो बिल्कुल भी एब्सोल्यूट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो भी प्रेसिडेंट का प्रोक्लेमेशन होगा वो राज्यसभा, लोकसभा, मतलब कि दोनों ही हाउस से अप्रूव्ड होना चाहिए, तब जाके इसको वैलिड माना जाएगा। ठीक है, और जब तक लोकसभा राज्यसभा इसको अप्रूव नहीं कर देती है तब तक प्रेसिडेंट सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली को सस्पेंड कर सकता है, उसको डिसॉल्व नहीं कर सकता उनकी गवर्नमेंट को। और अगर जो उनका प्रोक्लेमेशन है प्रेसिडेंट का, अगर वो अप्रूव नहीं होता है दोनों हाउसेस में, तो जो उन्होंने ये चीज़ की थी, जो उन्होंने पास किया था, वो दो मंथ बाद, मतलब कि दो महीने बाद वो लैप्स कर जाएगा और गवर्नमेंट जो है वो रीएक्टिवेट हो जाएगी, दोबारा से वो उनकी गवर्नमेंट एक्टिवेट हो जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट ने बोला जो भी प्रोक्लेमेशन है इनका article 356 के तहत जो भी इनका प्रोक्लेमेशन होगा वो जुडिशियल रिव्यू के अंदर में आएगा, उसके बाहर नहीं होगा।
ठीक है, तो जो भी उनका प्रोक्लेमेशन होगा इस सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू, वो उसके बाहर नहीं होगा। उसको बिल्कुल supreme court, high court review कर सकती है और उसको बता सकती है कि ये वैलिड है, कॉन्स्टिट्यूशनली इनवैलिड है कि नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप फेडरलिज्म का जो प्रिंसिपल है ना, आप उसको नहीं खत्म कर सकते कि आप अपने पावर को एब्सोल्यूट तरीके से यूज कर लें। फेडरलिज्म का स्ट्रक्चर मेंटेन रहना चाहिए। हम उस, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फेडरलिज्म पे ही डिपेंड करता है। फेडरलिज्म कहीं ना कहीं उसका स्ट्रक्चर है। और सबसे बड़ी बात सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया, जैसे मतलब कि SR Bommai ने बोला था पहले ही कि अगर आपको लगता है हम, हमने अपनी मेजोरिटी लूज कर दी है, हमको फ्लोर टेस्ट कराने दीजिए आप, फिर उसके बाद डिसीजन आ जाएगा खुद ही कि हमारी मेजोरिटी लूज है कि नहीं है, और ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। ये SR Bommai ने बोला था गवर्नर से, जो कि गवर्नर ने मना कर दिया कि नहीं आप फ्लोर टेस्ट नहीं करा सकते। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला कि भैया इनको फ्लोर टेस्ट कराना पड़ेगा, आप ऐसे मना नहीं कर सकते हैं, इनका राइट है ये। तो जब भी ऐसी अगर सिचुएशन आती है तो आपको फ्लोर टेस्ट कराने से मना कोई नहीं कर सकता है। और उन्होंने बोला कि कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा है वो एक फेडरल स्ट्रक्चर है और साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फीचर है फेडरलिज्म, तो प्लीज इसको मेंटेन रखें, इसको नजरअंदाज ना करें आप।
आप लोग ONLYIAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, सो that आपको इजीली वहाँ से पीडीएफ्स मिल जाएं करंट अफेयर की, द हिंदू एडिटोरियल की जो डेली अपडेट आती हैं उसकी पीडीएफ मिल जाए, और जो भी अपडेट्स यूट्यूब वीडियो की आती हैं वो भी आपको वहाँ पर चल जाएगा। UPSC और स्टेट पीसीएस से कोई रिक्वायर्ड पीडीएफ वहाँ डलेंगी तो वो भी आपको इजीली मिल जाएगी, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। देखिए 5 अप्रैल से हमारा एक 1 ईयर कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, और जिसमें कि हम लोग एनसीईआरटी के chapter wise video lesson provide कराएंगे क्लास 6 से लेकर 12 तक, और साथ ही साथ एनसीईआरटी की बुक वाइज टेस्ट सीरीज होंगी और आंसर राइटिंग की क्लासेस भी होंगी। सा-, और आपको काफ़ी सारे इसमें लेक्चर्स मिलेंगे, 300 प्लस लेक्चर्स वीडियो लेसन्स मिलेंगे मेन सब्जेक्ट्स के, ठीक है। स्पेशल आंसर राइटिंग क्लासेस भी होंगे, ऐसे राइटिंग क्लासेस होंगी, टेस्ट भी होगा, complete 8 full length mains test series भी होंगी इसमें। इतना सारा आपका इसमें इंक्लूड रहेगा। साथ ही साथ आपको सी सैट की क्लासेस होंगी, एवरी संडे आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। 500 घंटे की आपके प्राइम सब्जेक्ट्स की वीडियो लेसन्स होंगे और आपको प्रिंटेड नोट्स मिलेंगे ONLYIAS के, जो कि आपके घर तक पहुंचाया जाएगा डिलीवरी के थ्रू। 5 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, इसको आप इनरोल कर लीजिए सो that कि आप इसका लाभ उठा सकें।
देखिए मैंने अभी आपको बताया कि जो जुडिशियल रिव्यू है वो उस जुडिशियल रिव्यू के अंदर ही ये आएगा। और जुडिशियल रिव्यू होता क्या है, देखिए जुडिशियल रिव्यू ये होता है कि एग्जीक्यूटिव डिसीजन और जो लेजिस्लेटिव डिसीजन होंगे उसको जुडिशरी प्रॉपर तरीके से मॉनिटर कर सकता है, उसकी वैलिडिटी को चेक कर सकता है कि सही है कि नहीं है, जो उन्होंने पॉलिसीज़ या लॉ बनाए हैं वो सही है कि नहीं है, कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनली वो गलत ना हो, इन अनकॉन्स्टिट्यूशनल ना हो, फंडामेंटल राइट वायलेट ना कर रहा हो। अगर ऐसा पाया जाता है तो जुडिशरी के पास ये पावर है कि उसको वो नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकता है। तो जुडिशियल रिव्यू का टोटली ये मतलब है। तो president rule जो है इस सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू, वो जुडिशियल रिव्यू के अंदर आएगा, उसको क्वेश्चन कर सकता है जुडिशरी। अब देखिए इस जजमेंट का इंपैक्ट क्या पड़ा। जब कभी भी हंग असेंबली का कभी भी ऐसा बात आती थी तो इस जजमेंट को जरूर रेफर करते थे और करते हैं जब कभी भी ऐसी सिचुएशन आती है। तो ये जजमेंट जो है ना काफ़ी इंपैक्ट डाला है।
किस चीज़ को लेकर? सेंट्रल गवर्नमेंट की आर्बिट्री यूज़ को लेकर, जो जिस तरीके से इस आर्टिकल को यूज अब्यूज किया गया 356 को लेकर, उसको कहीं ना कहीं रोक लगाया है जजमेंट। तो अब जो पहले क्या होता था कि तो 356 था उसको आर्बिट्री यूज कर रहे थे। अब किसी स्टेट में मान लीजिए कांग्रेस की गवर्नमेंट है, अब मान लीजिए राजस्थान में कांग्रेस की गवर्नमेंट है, बट इनकी सेंट्रल में तो गवर्नमेंट नहीं है, सेंट्रल में बीजेपी गवर्नमेंट है। तो पहले क्या होता था, जिनकी स्टेट में गवर्नमेंट है बट सेंट्रल में नहीं है, तो उनको एक डर होता था, भय होता था कि article 356 का जो मिसयूज करके इनकी जो गवर्नमेंट बनी है स्टेट में वो डिसमिस कर सकती है, डिसॉल्व कर सकती है। बट इस जजमेंट के बाद से कहीं ना कहीं जो लोकल गवर्नमेंट्स रही हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट्स रही हैं, जिनकी सेंट्रल में पार्टी नहीं रही है, उनको एक कॉन्फिडेंस आया है, उनको एक मोटिवेशन मिली है कि हाँ हमारे पास कुछ सेफगार्ड्स हैं, कुछ सेफगार्ड्स मैकेनिज्म हमारे लिए बनाए गए हैं जो कि जजमेंट के द्वारा दिए गए हैं। तो क-, यहाँ कहीं ना कहीं बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा है इस चीज़ को लेकर, इस जजमेंट को लेकर। अब सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि एक ग्राउंड ये भी हो सकता है कि अगर कोई पॉलिसी, ठीक है, अगर कोई पॉलिसी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई है और जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को हार्म पहुंचा रही है, वायलेट कर रही है, तो वो भी एक ग्राउंड हो सकता है article 356 को इम्पोज करने के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा article 356 इस ग्राउंड पे यूज किया जा सकता है। चलिए जान लेते हैं article 356 है क्या, स्टेट इमरजेंसी है क्या, ठीक है, थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं शॉर्ट में, सो that कि हम लोग को जो भी हम लोग पढ़े हैं और बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी हम लोगों को। देखिए हम लोग सबसे पहले article 355 जानेंगे। article 355 ये बोलता है कि सेंटर की, मतलब कि यूनियन की ये ड्यूटी बनती है कि अगर इंटरनल एग्रेशन है या एक्सटर्नल एग्रेशन है या कोई भी स्टेट अगर कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन को ठीक तरीके से फॉलो नहीं कर रहा है, तो ये स्टेट, ये यूनियन की, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है कि इन तीनों चीज़ को इंश्योर करे। इंटरनल एग्रेशन से, एक्सटर्नल एग्रेशन से सेंटर को प्रोटेक्ट करना होगा, ये सेंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तीसरा, अगर कोई भी स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन को फॉलो नहीं कर रहा है तो ये चीज़ सेंट्रल गवर्नमेंट को इंश्योर करना होगा कि वो फॉलो करे, उस पर उनको एक्शन लेना होगा। तो ये article 355 में सेंट्रल गवर्नमेंट को, यूनियन को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, ड्यूटी दी गई है कि इस की दो चीज़ों से, इंटरनल एग्रेशन और एक्सटर्नल एग्रेशन से उनको प्रोटेक्ट करना है। तीसरा, उनको इंश्योर करना है कि कोई भी स्टेट गवर्नमेंट ऐसा ना हो कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को फॉलो नहीं कर रही है, ठीक तरीके से उसको चला नहीं रही है। ठीक है, अब article 356 में आते हैं। देखिए article 356 में ये दिया है कि प्रेसिडेंट स्टेट इमरजेंसी इशू कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं अगर उनको लगता है कि कॉन्स्टिट्यूशन को ठीक तरीके से फॉलो नहीं किया जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन को ठीक तरीके से रन नहीं किया जा रहा है, या अगर गवर्नर, जो स्टेट गवर्नर हैं, वो प्रेसिडेंट को रिपोर्ट देते हैं, ठीक है, कि यहाँ पे सिचुएशन नहीं सही है या कॉन्स्टिट्यूशन को सही से फॉलो नहीं किया जा रहा है, उसके प्रोविजन को ठीक से चलाया नहीं जा रहा है, तो उस केस में, इन दोनों केस में प्रेसिडेंट यहाँ किसी भी स्टेट में president rule इंप्लीमेंट कर सकते हैं, स्टेट इमरजेंसी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसमें एक तीसरा क्राइटेरिया भी है। तीसरी क्राइटेरिया क्या है जो आपका 365 में दिया है, अगर सेंटर कोई डायरेक्शन देता है स्टेट को और उसमें उसको फुलफिल करने में स्टेट अगर फेल हो जाता है तो प्रेसिडेंट ये मान सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को ठीक तरीके से फॉलो नहीं किया जा रहा है स्टेट द्वारा, तो उस केस में president rule वहां लगाया जा सकता है। ठीक है, ये तीन मैंने आपको बताया है, तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए आपके अंदर क्वेश्चन एक ये उठ रहा होगा, सर ये जो स्टेट इमरजेंसी है, जो ये president rule है, ये कब तक रहेगा, क्या इसका कोई टाइम पीरियड है? जी बिल्कुल है। देखिए अगर जिस दिन प्रोक्लेमेशन मतलब कि ऑर्डर इशू हुआ है, ठीक है, मान लीजिए एक जनवरी को, एक जनवरी 2021 को ऑर्डर इशू हुआ है, ठीक है, एक जनवरी 2021 से लेकर एक मार्च 2021 तक विदाउट अप्रूवल president rule लग सकता है। ठीक है, अप्रूवल किस चीज़ का? लोकसभा और राज्यसभा का, मतलब बोथ हाउस का, दोनों हाउसेस का हमें अप्रूवल चाहिए होता है president rule को कंटिन्यू करने के लिए। तो दो महीने तक, मतलब कि एक जनवरी 2021 से लेकर एक मार्च 2021 तक विदाउट अप्रूवल president rule लगा सकते हैं। अब ये जब ऑर्डर इशू होगा तो आपको पार्लियामेंट में जाके दोनों हाउसेस में अप्रूवल लेना होगा। इन केस आप अप्रूवल आपको मिल जाता है तो जिस डेट से इशू हुआ है ऑर्डर उस दिन से लेकर अगले छः महीने तक वहां पे president rule लगा रहेगा। इन केस अगर अप्रूवल नहीं मिलता है तो जो आपका इशू हुआ है जिस दिन ऑर्डर, उस दिन से लेकर दो महीने तक, ठीक है, उस दो महीने तक रूल, president rule तो लगा रहेगा, पर दो महीने के बाद आपका वो लैप्स कर जाएगा और जो लेजिस्लेटिव असेंबली है जिसको सस्पेंड किया गया था वो दोबारा एक्टिवेट हो जाएगी। अब क्वेश्चन आप ये उठ रहा होगा आपके अंदर कि अगर छह महीने से ज़्यादा president rule लगाना हुआ तो, देखिए अगर सिक्स मंथ से ज़्यादा president rule लगाना हुआ, सिक्स मंथ तक तो आप लगा लिए, अप्रूवल मिल गया, उसके बाद अगर आपको फिर से सिक्स मंथ के लिए लगाना है तो आपको दोबारा से लोकसभा राज्यसभा में अप्रूवल लेना होगा। अब क्वेश्चन ये उठता है, अगर एक साल हो जाता है और मुझे उससे ऊपर लगाना है president rule तो क्या करना है? देखिए अगर एक साल हो जाता है, उससे ऊपर लगाना है, उसको एक्सटेंड करना है, तो दो क्राइटेरिया फुलफिल करनी होंगी। पहली ये है कि इलेक्शन कमीशन ये इंश्योर करें कि वहाँ ऐसी सिचुएशन नहीं है, उस पर्टिकुलर स्टेट में ऐसी सिचुएशन नहीं है कि दोबारा इलेक्शन कराया जा सके, तब आप स्टेट इमरजेंसी लगा सकते हैं। बट दूसरी क्राइटेरिया ये भी है कि नेशनल इमरजेंसी या तो नेशन में रन कर रही हो या तो किसी पर्टिकुलर स्टेट में रन कर रही हो। तो अगर ये दोनों क्राइटेरिया फुलफिल होती हैं तो आप एक साल से ज़्यादा एक्सटेंड कर सकते हैं president rule को। ठीक है, तो हम लोग ने आज पूरा समझाया article 355, article 356 एंड article 365। ठीक है, और हमने साथ ही साथ SR Bommai का जजमेंट भी देखा जो काफी महत्वपूर्ण और landmark judgement था, जिसने एक इम्यूनिटी दी जो स्टेट गवर्नमेंट में जो सीएम बनते हैं, जिनकी लोकल गवर्नमेंट होती है, जिनकी सेंट्रल में गवर्नमेंट नहीं होती है, उनको एक इम्यूनिटी और इनको मोटिवेशन मिली कि हाँ उनके पास एक सेफ गार्ड मैकेनिज्म प्रोवाइड करवाया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सो डैट कि वो इंश्योर हैं उस चीज़ को लेकर कि इस तरह से आर्बिट्री यूज़ करके 356 का उनकी गवर्नमेंट को डिजॉल्व नहीं कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट। तो काफ़ी लैंडमार्क और महत्वपूर्ण जजमेंट रहा है, इसको आप अपने मेंस के आंसर में भी यूज़ कर सकते हैं अगर जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ये जो पूरा मैंने लेक्चर पढ़ा है इसको जरूर से ध्यान से दोबारा सुनिएगा और इसको कहीं ना कहीं अपने आंसर राइटिंग में यूज़ कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट है। और इसको आज तक जब भी हंग असेंबली की सिचुएशन आती है, कोई केस आता है, इस केस को रिफर किया जाता है, इस केस को यूज़ किया जाता है, इसके जजमेंट को। ठीक है, तो हम लोग आगे अगले केस में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।